47 इंचेस के chest Indian bodybuilder Manohar Aich second Indian है टू विन mr. universe 1952 में। नाबा यूनिवर्स चैंपियनशिप में सबसे छोटे body builder at height 4 feet 11 inches का मनोहर का ही था और इनका नाम पड़ा POCKET HERCULES. आज की वीडियो लेजेंडरी manohar aich के ऊपर होगा। India में आर्नोल्ड और रॉनी तो बहुत ही फेमस है, लेकिन मनोहर एक दो बहुत ही कम लोग हैं जो इन्हें जानते हैं। लोगों का माइंडसेट है कि भाई Bodybuilding India में बॉलीवुड की वजह से आया, लेकिन 1952 में India में Bodybuilding उतना ही फेमस था जितना बाहर के देशों में। आपको पता होना चाहिए मिस्टर ओलंपिया का फर्स्ट एवर शो 1965 में था और यहाँ हम 1952 के बारे में बात हो रही है। मनोहर एक नेचुरल बॉडी बिल्डर है और एक और लंबी उम्र का एक एग्जाम्पल है। POCKET HERCULES के नाम से पूरी दुनिया में मशहूर है मनोहर। 1912 बांग्लादेश में कोमिला गांव में इनकी जन्म हुई और 13 के उम्र में ही उन्हें ब्लैक फीवर की बीमारी हुई, जिसके वजह से वो बच गए, लेकिन बीमारी के चलते उनका बॉडी वीक हो चुका था। पतले और दुबले अपना स्ट्रेंथ और साइज़ को रीगेन करना चाहते थे तो उन्होंने एक्सरसाइज करना शुरू कर दिया। उस वक्त India में Bodybuilding इतना मशहूर नहीं था कि गली गली GYM हो, जैसे आज के दौर में हर एक किलोमीटर में एक GYM होता है। तो मनोहर ने कैलिस्थेनिक training शुरू कर दिया और 100 स्क्वाट, 100 पुलअप्स, 100 पुशअप से एक्सरसाइज करते थे। स्कूल में पढ़ते हुए स्कूल के एक फंक्शन में मनोहर एक मैजिशियन से मिले जिनका नाम पीसी सरकार था। इस मैजिशियन ने मनोहर की काबिलियत पहचान ली और, और शो में एक परफॉर्मर के तौर पे काम करना का ऑफर दिया, जिससे मनोहर ने एक्सेप्ट कर लिया। First show physique and magic में उन्होंने फर्स्ट एवर पब्लिक परफॉर्मेंस किया था, जहां वो स्टील रॉड्स को अपने दांत से भी ही बेंड कर देते थे और मोटे-मोटे बुक्स को फाड़ना मनोहर के लिए बाएं हाथ का खेल था। 1942 में मनोहर को रॉयल एयरफोर्स में नौकरी मिली और वहाँ भी एक ब्रिटिश ऑफिसर ने मनोहर का काबिलियत पहचान ली और मनोहर को Bodybuilding इंट्रोड्यूस किया था। मनोहर की first ever bodybuilding training Manohar के लिए एक अनबिलीविंग एक्सपीरियंस था और फर्स्ट training से ही उन्हें training करने का शौक पड़ गया। फिर उन्होंने कभी भी पीछे मुड़ के नहीं देखा और यही वक्त था जहां आप मनोहर एक बॉडी बिल्डर के तरह दिखने लगे और यही वक्त था जब मनोहर को जेल हुई। 1942 में फियर्स इंडिपेंडेंट मूवमेंट चल रहा था India में, जहां India को गोरे लोगों से आज़ाद करना था। एक ब्रिटिश ऑफिसर को थप्पड़ मारने के वजह से मनोहर को जेल हुई। India के इंडिपेंडेंस के मूवमेंट के दौरान एक ब्रिटिश ऑफिसर India और इंडिपेंडेंस के बारे में बुरा भला कह रहा था, जिसकी वजह से मनोहर ने ब्रिटिश ऑफिसर को थप्पड़ मारा और कोर्ट मार्शल में मनोहर को India में जेल में बंद कर दिया गया।
और नो डाउट मनोहर एक देशभक्त थे। मनोहर का क्रेज़ इतना था bodybuilding को लेके कि जेल में रहते हुए भी मनोहर training करने से नहीं रुके। जेल में इक्विपमेंट्स नहीं थे और वापस कैलिस्थेनिक training शुरू करना पड़ा और वो कैलिस्थेनिक को मास्टर कर गए। इतना कि वो 12 आवर्स तक ट्रेन करते रहे एवरी डे। 1947 में जब India को इंडिपेंडेंस 1947 में जब India को इंडिपेंडेंस मिला तो द हिंदू के न्यूज़पेपर में उनका तस्वीर छप गई और मनोहर एक हीरो के तरह, एक देशभक्त के तरह लोग देखने लगे। और रिलीज़ होते ही मनोहर ने वापस से अपना bodybuilding training शुरू कर दिया और different shows all over the world compete करने लगे। 38 के age में अपना First ever title जीता 1950 में। ये मिस्टर हरक्यूलिस का bodybuilding कंपटीशन था, first ever first ever 1965 mister Olympia से 15 साल पहले, और यहीं से इनका नाम पड़ा POCKET HERCULES. Mind it, manohar से 4 फीट 11 इंचेस के थे और 1952 में मनोहर ने mr. universe का टाइटल जीत लिया, second Indian ever to win. Lastly कहने को तो बहुत कुछ है मनोहर के बारे में, लेकिन इमेजिन ये बंदा लंबी उम्र का एग्जाम्पल भी है। नाइन्टीज़ में भी मनोहर ने bodybuilding शो में कम्पीट किया है। इन्होंने अपना बॉडी मेंटेन रखा इतने सालों तक, इसे कहते हैं रियल लेजेंड। और जितने लोगों की कैरियर है उतने सालों तक तो ये बंदा अपना बॉडी मेंटेन करता रहा। मनोहर एक 100 साल की उम्र में भी अपना डाइट फॉलो करते हैं, जहां वो फिश, मिल्क, वेजिटेबल और राइस खाते हैं। मनोहर ने कभी सिगरेट या अल्कोहल कंज्यूम नहीं किया और ये मैं भी कहना चाहता हूँ, ये बंदा एक एग्जाम्पल है नेचुरल bodybuilding का, क्योंकि कोई भी स्टेरॉयड यूज़ करके 100 तक नहीं जीत सकता, ये फैक्ट है। आज के स्टेरॉयड बहुत ही ज़्यादा पोटेंट होते हैं और अल्टर्ड वर्जन ही मिलता है, जहां लोगों की लाइफ रिस्क पे होती है अगर डोजेज या डाइट में मिस्टेक करते हैं। आजकल बॉडी बिल्डर जल्दी मरने लगे हैं, गाइनो और हर्निया जैसे प्रॉब्लम भी बहुत कॉमन है आज के दौर के बॉडी बिल्डर में, और बहुत ही कॉमन है मसल टेयर इशू जो हर स्टेरॉयड यूज़र फेस करता है। मसल का साइज़ तो बढ़ता है और बल्कि होता है, लेकिन आपके जॉइंट्स वीक ही रहते हैं। अगर आप चाहते हो एक और Indian golden age bodybuilder पे वीडियो बनाने चाहिए, कमेंट करना, और First ever Indian कौन है जिन्होंने mr. universe कंप्लीट किया था, कमेंट करके नीचे बताना।